Hello and welcome to the IYF Education, an initiative by Indian Youth Foundation. So guys, आज हम पढ़ने जा रहे हैं English का Poem इसका नाम है DUST of SNOW और जो लिखा गया है रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा। अब DUST of SNOW का मतलब क्या है ये देखते हैं। यहाँ डस्ट का मतलब कोई धूल या मिट्टी नहीं है, यहाँ डस्ट का मतलब है किसी चीज़ का गिरना, और स्नो का मतलब आपको पता ही है, बर्फ। सो गाइस, आज हम Poem स्टार्ट करने से पहले कुछ Poem में यूज हुए न्यू वर्ड्स देखेंगे। लाइक शॉक, शॉक का पास में वर्ड है शेक, शेक मीन्स हिलाना। Hemlock, hemlock tree, tree with white flower means poisonous tree. Riot, riot means regretted, regretted means like हमारा पूरा दिन बर्बाद हो गया, अब हमें उसका पश्चाताप हो रहा है, पछतावा हो रहा है। सिमिलरली जैसे हमने नॉर्मली सोसाइटी में सुना होगा कि क्रो की आवाज़ बुरी मानी जाती है हमारे सोसाइटी में normally, like bad omens. Similarly hemlock tree, hemlock tree को भी Poem में पॉइजनस ट्री इंडिकेट किया गया है। अब हम Poem स्टार्ट करने से पहले मैं आपको Poem एक बार जो हमारे स्टैंजाज हैं उनको पढ़ के सुना देता हूँ। So the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had ruined. So, the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. जो पोएट हैं, जो हमारे रॉबर्ट फ्रॉस्ट हैं, वो पेड़ के नीचे खड़े हैं और जो क्रो है वो हेमलॉक ट्री के ऊपर बैठा है और क्रो ने क्या किया, उनके ऊपर DUST of SNOW गिरा, बर्फ के कुछ छंद घेरे। अब आगे देखते हैं। Has given my heart a change of mood and save some part of a day I wrought. अब मेरे दिल में एक चेंज आया, मेरे मूड में एक चेंज आया, क्योंकि जो मेरा दिन था वो पूरा बर्बाद हो गया था और अब DUST of SNOW गिरने के कारण जो मेरा दिन था वो कुछ हद तक बच गया। मुझे इस चीज से खुशी मिली, मुझे खुशी मिली इस सैड डे में। सिमिलरली जैसे मैंने आपको Poem स्टार्ट होने से पहले बताया था कि क्रो की जो आवाज़ होती है हमारी सोसाइटी में नॉर्मली बुरी मानी जाती है, लाइक बैड ओमेन्स, उसी को यहाँ पर हमारे पोएट ने दूर करने की कोशिश की है। उन्होंने यहाँ पे इंडिकेट करने की कोशिश की है, अगर जो क्रो था वो उनके ऊपर DUST of SNOW नहीं गिरता तो वो जो उनका बचा हुआ दिन था वो भी उनका बर्बाद हो जाता, लाइक जैसे पहले का दिन उनका पूरा बर्बाद हो गया था।
वो यहाँ पे ये दिखाना चाहते हैं शायद अगर वो जो क्रो है वो उनके ऊपर DUST OF SNOW नहीं गिरता तो शायद उनका दिन नहीं बच पाता। तो सिमिलरली यहाँ पे बताने की कोशिश की है कि जो नॉर्मली हमारी सोसाइटी में, अ, जो हमारे बैड ओमेन्स माने जाते हैं वो समटाइम्स वो बैड ओमेन्स नहीं होते, कई बार वो हमारी, अ, जो नॉर्मली डेज हैं उसमें अच्छी चीज़ें कर जाते हैं। नेक्स्ट है what did the crow and snow represent. अब क्रो और स्नो क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं Poem में? The crow represent sadness and depression, the snow represent hopefulness. Next question है what change the poet mood. Poet का मूड कैसे चेंज हुआ? The poet is watching a crow sitting on a hemlock tree. When it shake the branch of a tree, the dust of snow like flower is sprinkled on him, it change his mood. जैसे मैंने आपको Poem में बताया, जो DUST OF SNOW गिरे हेमलॉक ट्री से क्रो के द्वारा, उसने उसके मूड को चेंज किया। नेक्स्ट है what do a crow, the dust of snow and the hemlock tree symbolised. अब, अब जो क्रो था Poem में और जो DUST OF SNOW था और जो हेमलॉक ट्री था वो क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, क्या सिंबलाइज कर रहे हैं Poem में? So a crow, a crow symbolize the insignificant incidents of life, और the dust of snow symbolize the state of inactivity of the man. The hemlock tree here is symbolize the unpleasant and sorrowful period of life. So guys,
IYF Education Indian Youth Foundation का इनिशिएटिव है। इंडियन यूथ फाउंडेशन ज़रूरतमंद लोगों की सहायता करता है। सो गाइस, आप लोग हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब पर फॉलो कर सकते हैं, hashtag the Indian Youth Foundation.
So guys, thank you for watching our video. Please subscribe our channel और प्रेस द बेल आइकन और share with your friends, classmates our video.